चलो, नाश्ता बन गया है, बहू का लंच पैक कर दूँ और उसे नाश्ता दे दूँ, खा ले। बेचारी पूरा दिन फिर भूखी रह जाती है ऑफ़िस में और कुछ खाती भी नहीं है बाहर का।
मम्मी जी?
हाँ बेटा, बोलो, क्या हुआ?
अरे हुआ तो कुछ नहीं है। हम जा रहे थे ऑफ़िस, सोचा लाओ जल्दी से खाना बना दें, दाल चावल बना दें, रोटी आप सेक लीजिएगा।
अरे बेटा, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, खाना बन जाएगा, परेशान ना हो, हमने नाश्ता बना दिया है, अभी पैक करे दे रहे हैं, तो तुम जाओ ऑफ़िस, वहीं नाश्ता कर लेना और टेंशन मत लो, खाना बन जाएगा।
नहीं मम्मी जी, लंच नहीं ले जाएँगे हम।
क्यों बेटा, ऐसा क्यों? लंच क्यों नहीं ले जाओगी?
अरे हमने नाश्ता कर लिया है ना, और हमें इतनी भूख नहीं लगती है, तो काहे के लिए फालतू में वेस्ट होगा वहाँ पे खाना। आपके लिए दाल चावल बनाए दे रहे हैं हम।
अरे नहीं नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है, हम बना लेंगे, घर ही पे रहते हैं, कहीं बाहर नहीं रहते हैं, परेशान मत हो और तुम ऑफ़िस जाओ।
अरे मम्मी जी, ऐसा कहीं होता है क्या? हैं भाई, ये ननंद जी यहीं पे हैं, उनके खाने के लिए तो चाहिए, बोलेंगी भाभी ऑफ़िस चली गई, हमारा ख्याल ही ना रखा और बिना खाना बनाए चली गई, ये वो दुनिया भर का बोलेंगी। इससे अच्छा हम बना के रख देते हैं।
हम हैं ना बेटा, हम बना लेंगे, परेशान मत हो, तुम जाओ, कोई कुछ नहीं कहेगा।
ठीक है मम्मी जी, तो फिर हम जा रहे हैं।
ओके बेटा जाओ। और सुनो बेटा, यही साड़ी पहन के जा रही हो, चेंज नहीं की?
अरे ठीक है मम्मी जी, क्या रोज रोज चेंज करना है।
चलो तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं, जाओ तुम ऑफ़िस।
ओके मम्मी जी, बाय, राधे राधे।
राधे राधे बेटा, राधे राधे।
चलो अब कुछ खाया पिया जाए, बहुत देर हो गई लेटे लेटे। कौन जाए उठ के बिस्तर से, बिस्तर छोड़ने का तो मेरा मन ही नहीं करता है। मम्मी को बुलाती हूँ यहीं पे, मम्मी से बोलूँगी तो भाभी ला के देंगी, यहीं पे खाऊँगी, आराम करूँगी। ससुराल में रह के तो पूरा दिन काम ही करती हूँ, और क्या है, थोड़ा आराम करूँ, मायके आई हूँ तो अब आराम फरमाऊंगी। मम्मी, ओ मम्मी।
क्या है?
अरे क्या कर रही हो, इधर आओ ना।
अरे किचन में है, काम कर रहे हैं, बोलो क्या हुआ?
अरे आओ तो सही, उधर ही से मत बोलो।
हाँ बोलो क्या हुआ, किस लिए बुला रही थी?
अरे पहले बैठो तो सही, फिर बताएंगे ना।
अरे बेटा बैठने का टाइम नहीं है, काम बहुत सारा पड़ा है, ऐसी बताओ क्या काम है?
नहीं मम्मी पहले बैठो, बाद में बोलूँगी।
अच्छा बाबा ठीक है, बैठ जाते हैं। अब बोलो क्या हुआ?
मम्मी हम क्या बोल रहे थे, देखो हम कभी कभी तो आते हैं इधर, हैं? हमेशा तो हम अपने ससुराल में रहते हैं। तो आप मुझे ना भाभी से कह के ना बहुत अच्छी मस्त सी एक चाट बनवा दो, भाभी बहुत अच्छी चाट बनाती हैं, और टिक्की बनवा देना। हुँ? मस्त बढ़िया चटपटी सी, थोड़ी कड़ू ज़्यादा होनी चाहिए कि आपको तो पता है आपकी बेटी को स्पाइसी बहुत पसंद है।
बेटा तेरी भाभी ऑफ़िस चली गई है, शाम को बताना था तो सुबह वो जल्दी बना देती।
अरे मम्मी आपको तो सोचना चाहिए हैं कि मेरी बेटी कभी कभी आती है, आपको तो सारी पसंद ना पसंद आपको मालूम है कि, कि मुझे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, तो आपको बोलना चाहिए ना है कि सुनता बिटिया को ये पसंद है ये बना के रख दो। सुबह सुबह ऑफ़िस निकल गई, मतलब उसे कोई परवाह नहीं है मेरी है। ऐसी भाभी किसी की होती है क्या?
सुनो सुनता बिटिया, एक बात बोले ना, अपनी भाभी के लिए इतना गलत गलत मत बोलो, ठीक है? और ना सोचो, तुम्हारी भाभी हज़ारों में एक है, वो तुम्हारे बारे में हमेशा अच्छा सोचती है, ठीक है? वो अभी बोल रही थी कि हम उनके लिए खाना बना के रख दे, नहीं ये सोचेंगे वो सोचेंगे, वो हमसे ज़्यादा तुम्हारे लिए सोचती है, हम तो माँ हैं इतना नहीं सोच पाते हैं, समझे ना? इसका मतलब ये नहीं है कि उसका हम फर्जी वो करें। हुँ? उसका ऑफिस भी है, काम घर के काम भी होते हैं, बेचारी चार बजे जगती है, सारा काम करती है, उसके बाद ऑफिस जाती है। हमने सुबह सुबह उठ के उसके लिए नाश्ता बनाया, लंच तक नहीं लेके गई है वो। हुँ? और तुम्हारा दिमाग एकदम से पता नहीं कैसा हो जाता है, बिल्कुल बेवकूफ़ी हो क्या?
हाँ तो फिर आपने क्यों नहीं बोला कि मेरे लिए चाट बना के जाए?
तो तुम ही बना लो, तुम भी तो अच्छा बनाती हो। चलो आज तुम ही बना के खिलाओ, दाल चावल रोटी बनाना है चलो बनाओ, और तुम भी खाओ, अपनी माँ को भी खिलाओ, और तुम्हारे भतीजे भतीजे आ रहे हैं स्कूल से, उनको भी खिलाओ। तुम भी तो बिटिया चाट अच्छा बनाती हो ना।
माँ कैसी बात कर रही हो? ससुराल में भी काम करें, मायके में भी आके करें क्या?
तो क्या हो गया, अपनी माँ के लिए ही तो कर रही हो, और कौन किसी के लिए कर रही हो? आज कर दो, माँ को बना के खिला दो।
जितना हमसे बोल रही हो उतना कभी भाभी से बोलती हो? भाभी के लिए आगे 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 करती हो, हमसे हुक्म चला रही हो कि हम खाना बना दें। चार दिन के लिए आए हैं, बिटिया है आपकी, नौकरानी नहीं है।
हमने कब कहा कि तुम नौकरानी हो? हैं? अगर माँ के लिए खाना बना के खिला दोगी तो कोई बेटी नौकरानी बन जाती है क्या? हुँ? ये तो हमारी बहू को बोलना चाहिए, वो तो कभी नहीं बोलती है। बताओ अब, कहती हो बहू को ज़्यादा मानती हो, बेटी को कम मानती हो। बताओ, तुमसे सौ गुना अच्छी है मेरी बहू।
अब हमें उल्टा सीधा मत पढ़ाओ मम्मी, ठीक है? आप ही बोलती थी कि बना के रख देना, खा लेना, अपने कमरे में लेट जाना, जिसको खाना होगा खा लेगा, ना खाना होगा ना खाएगा। हैं? अपनी बहू की तो बड़ी तारीफ कर रही हो, बहू को बड़ा अच्छा अच्छा सिखाया, जैसा आपने सिखाया वही तो हम करते हैं। हम्म? आपने ही तो हमें अपने ससुराल में अलग करवाया है।
बिटिया तुमको एक बात बताएं हम, कोई भी माँ अपनी बेटी को उल्टा सीधा नहीं सिखाती है, ठीक है? हर एक माँ चाहती है कि अपनी बेटी का घर बसे। हम्म, बेटी के दिमाग में पत्थर भरे हो तो कोई क्या करे? है तो तुम्हारी भाभी, देखो उसको। हम तो उल्टा भी बोलते हैं, सीधा भी बोलते हैं, गुस्सा आ जाते हैं, इतना काम करती है, जॉब भी करती है, सब कुछ करती है, मजाल है कभी उफ कर जाए। बनाने से बनता है, ठीक है, बिगाड़ने से बिगड़ता है। देख लो अपनी भाभी को, इकलौती है यहाँ भी और अपने मायके में भी, और रानी बन के रहती है दोनों जगह।
मम्मी एक बात बोले, हमें गुस्सा मत दिलाओ, ठीक है? फिर हमारा गुस्सा जानती हो, हम सब उलट पलट कर देते हैं एक मिनट में, फिर देर नहीं लगती है।
गुस्सा भी करोगी तो क्या करोगी बताओ, क्या उलट पलट करोगी? अपना ही बिगाड़ोगी, हमारा तो कुछ बिगाड़ोगी नहीं। बहुत करोगी तो यहाँ से चली जाओगी, इससे ज़्यादा तो कुछ करोगी नहीं। वैसे भी हम तुम्हारे घर आते थे तुमसे मिलने कभी कभार, तो तुम हमारी जम की बेइज्जती करती थी। हुँ? हमारी बेटी हो के हमारी बेइज्जती करती थी। तुम तो किसी की भली नहीं हो, ना मायके ना ससुराल।
बहुत बोले जा रही हो मम्मी, आप ही की बेटी है, सोच लेना। अगर हमारा मुंह खुला ना तो हम फिर तार तार कर देंगे एक मिनट में।
चलो खाना बना दो, ठीक है? बहुत देख लिया, तार तार कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तमाशेबाज। बहुत बोलने लगी हो। शादी कर दी इसका मतलब ये नहीं है कुछ भी बोलोगी।
हम खाना वाना नहीं बनाएंगे, बनाएंगी भाभी आके।
वो नहीं बनाएगी आके, वो थकी हारी आती है। हम तो कहते नहीं उससे खाना के लिए।
हाँ ठीक है, वो महारानी महारानी है ना बनाए, आप बनाओ जाके।
चार दिन के लिए आए, खाना बनाओ, ये करो वो करो, तमाशा कर रही हैं हमसे। सीधे सीधे बोल क्यों नहीं देती हो कि इधर आने की जरूरत नहीं है, कभी नहीं आएंगे, कदम नहीं रखेंगे। कदम तो छोड़ दीजिए, शकल भी नहीं देखेंगे आपकी।
तुम्हारे दिमाग में भूसा भर गया है, भूसा, समझ रही हो ना? तुम माँ से ऐसे बात कर रही हो हुँ? तो तुम किसी से भी ऐसे बात करोगी।
हाँ हाँ, हमारे दिमाग में भूसा भरा है, बाकी तो सब होशियार है। हम तो स्कूल के पीछे पढ़ते रहे हैं, आपका पैसा बर्बाद करते रहे हैं, हम तो बुद्धू है ना।
देख रहे हो आप लोग, ये मेरी बेटी है, हैं? इसको ये भी पता नहीं है कि माँ क्या होती है, माँ से कितनी जुबान लड़ा रही है। हुँ?
इधर उधर क्या बता रही हैं, हमसे बात करिए ना, हम आपसे बात करें तो आप हमसे बात करिए। साला चार दिन के लिए आए, दिमाग खराब करके रख दिया, खाना बना ले, ये कर ले, वो कर ले, तमाशा कर रही हैं हमसे। बड़ी बहू वाली आई, पता नहीं कितना बहू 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 को तो पता है सर में बैठा के रख लिया, दिमाग ही खराब करके रख दिया हमारा। हुँ? जैसे हमारा तो यहाँ कुछ है ही नहीं है।
तुम्हारा सब कुछ है, ठीक है, उस लायक बनो। अगर ऐसे काम करोगी ना तो तुम्हारा यहाँ कुछ नहीं है। बहू मेरा साथ देगी, हाँ मेरी बहू सब कुछ है, सर में बैठाऊँ चाहे जहाँ बैठाऊँ, और वो काम भी ऐसे करती है कि सर में बैठाने लायक, तुम्हारी तरह नहीं है। वो मायके भी जाती है ना तब भी वहाँ काम करती है, तुम्हारी तरह हुकूमत नहीं चलाती वो किसी पे। जाओ मेरे लिए एक कप चाय लाओ, अपने लिए भी लाओ, अपना दिमाग ठंडा करो, हम तुम्हारी माँ हैं, ठीक है? अपनी बेटी के लिए मैं कभी बुरा नहीं सोचती है, वो हमेशा ही सोचती है मेरी बेटी हमेशा खुश रहे, और तुम्हारे आने से हमको बुरा नहीं लगा है, खुशी हुई है। लेकिन उस तुम भी तो खुश हो, तुम पता नहीं किस बात पे गुस्सा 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 दिखा रही हो, अच्छा लगता है क्या पागलों की तरीके काम कर रही हो? हाँ, तुम्हारी भाभी अभी देखेगी तो क्या सोचेगी कि उस दिन से आई है तो बस ड्रामा ही फैलाई पड़ी है।
ज्यादा मक्खन लगाने की जरूरत नहीं है, ना मुझे चाय पीनी है ना बनानी है।
ठीक है मत बनाओ, हम बना के ला रहे हैं, तब तो पियोगी।
अब चाय हमारे पास ले भी मत आना, वरना आप ही के मुंह में मारेंगे फेंक के।
ठीक है मार लेना, मुंह पे मार लेना, पीठ पे मार लेना, सर पे मार लेना, चलो उद्धार हो जाएंगे, कम से कम ये तो होगा कि बेटी ने मुंह पे चाय फेंक के मारी थी। अंधेरे बहने काने हो जाएंगे तो कौन हमारी सेवा करेगा, तुम आओगी करने?
हम क्यों आएंगे, हम कौन हैं आपके? आपकी बहू करेगी ना, वो तो बहुत लाडली है आपकी, वही सेवा करेगी।
अरे चाय तुम फेंकोगी, हमें जलाओगी, मारोगी, काटोगी और सेवा बहू करेगी, ये कौन सी बात है? अब भाई बेटी चोट पहुंचाएगी तो बेटी तो सेवा करेगी।
हमारा दिमाग मत खराब करो, हमारे पास से चली जाओ। आपकी जैसी माँ तो किसी की नहीं होगी, भगवान करे आपकी जैसी माँ तो, तो किसी दुश्मन को ना मिले।
चलो ठीक है, जैसा तुम सोचो वैसा ही सही है। चलो हम जा रहे हैं, हमें खाना बनाना है, बहुत सारे काम है। मेरे पोता पोती आ रहे होंगे स्कूल से, अभी उनको लेने भी जाना है, छुट्टी होने वाली होगी, और उनके लिए खाना भी बनाना है। ठीक है, मेरे पास एक ही काम नहीं है कि तुम्ही को लिए बैठी रहूँ।
निकलो यहाँ से, जाओ, अब मुझे नज़र भी मत आ जाना। मैं आज शाम तक अपने ससुराल चली जाऊंगी।
अरे बेटा ये तो और अच्छी बात है, ससुराल चली जाओगी तो बहुत अच्छी बात है। जाओ वहाँ पे तुम्हारा बेटा भी अकेले होगा, मेरा नाती, हम्म, दामाद जी भी अकेले हैं, ऑफिस जाते हैं, भूखे प्यासे होंगे। जाओ वहाँ उनको बना के खिलाना।
ज़्यादा आपको हमदर्दी दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना?
ठीक है ठीक है, तुमको तो समझाना ही बेकार है, हर एक बात बुरी लगती है। तुमसे बहस करना दीवार में सर मारने के बराबर है।
हाँ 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 हाँ, हमसे बात करना दीवार में सर मारने के बराबर है, और बहू से बात करना छाती से लगाने के बराबर है, प्यार करने के बराबर है, सब कुछ करने के बराबर है। माँ चुप ही रहिए, बहुत हो गया है, हमारा दिमाग मत खराब कीजिए, वरना सोच लीजिए हमारे जो मुंह में आएगा हम वही बोलेंगे।
अब बोलने को बचा ही क्या है, सभी तो बोल डाली हो, जो अगर बाकी हो भूल गई हो याद करके वो भी बोल लो। अभी बैठे हैं, बाद में खाना बना लेंगे।